हेलो फ्रेंड्स, आप सब कैसे हो? आशा करती हूँ कि आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो फ्रेंड्स, आज हम सभी जा रहे हैं। हमारी बेटी का आज डांस competition है तो उसके लिए हम रेडी हुए हैं जाने के लिए। तो फ्रेंड्स, अभी देखो हम रेडी हो गए ना। तो अभी ये मैं इस तरह कमरे समगा कर कुछ जा रही हूँ और कुछ थोड़ा आकर समगाऊँगी। अभी फ़िलहाल इससे ही छोड़ दिया है, मैं आपको दिखा रही हूँ। तो ऐसे और जो बाहर मितांश के जो पापा हैं, ये सामान जो बाहर लगा है ना दुकान का, वो सामान अंदर रख रहे हैं। तो हमारे शाम का छः बजे से प्रोग्राम स्टार्ट है। तो उसी के लिए हमको जल्दी निकलना पड़ेगा क्योंकि काफ़ी दूर है। और फ्रेंड्स, हम निकल कर आ चुके हैं तो हम लोकेशन पर ही पहुँच चुके हैं जहाँ आस पास कर है ये। तो तो यहाँ कर है कोई गार्डन वगैरह जिसमें उन बच्चियों का competition रखा गया है। तो यहाँ अभी हम लोकेशन पर ढूंढ रहे हैं उसको खड़े होकर यहाँ। तो देख रहे हैं आई आइड साइड तो देखने में अभी आसपास कर ही बता रहा है लोकेशन, लेकिन गलियों का पता नहीं कि किधर अभी देखना है। तो अभी आए, हम सोच रहे हैं कि शायद यहीं रोड पर हो कोई। तो उस गार्डन का नाम भी हमको मालूम है, लेकिन दिखाई नहीं दे रहा है वो। और यहाँ देखो आसमान में ना ठंडापन आ गया है छः, साढ़े छः बजे का। और देखो एरोप्लेन भी देख सकते हो आप, कितना छोटा सा एरोप्लेन। यहाँ एरि, इस एरिया में बहुत एरोप्लेन जब उड़ते हैं ना तो बहुत अच्छे लगते हैं देखने में। इस एरिया में जहाँ हम रहते हैं वहाँ थोड़ा यहाँ छोटा दिख रहा है, जिस एरिया में हम रहते हैं वहाँ तो काफ़ी बड़े बड़े दिख, दिखते हैं उड़ते हुए। तो अच्छा लगता है ये इस इस माहौल के लिए तो अच्छा लगता है देखने में। और फ्रेंड्स, हम आगे निकल चुके हैं ढूंढते हुए उसको, जैसे हमको लोकेशन लेके जा रहा है ना उसी तरह हम निकल रहे हैं। लेकिन अभी हाँ मिल गया शायद, यहाँ है ये और पहुँच रहे हैं हम सही लोकेशन पर पहुँच चुके हैं। और ये आ चुका है शायद, ये देखो यहाँ है, ये भीड़ सा दिख रहा है ना, शायद पहुँच गए, आ चुके। तो यहाँ बच्चियों का प्रोग्राम है और यहाँ इस जगह पर और इस जगह पर हम उतर चुके हैं और मितांश के पापा ना बाइक को लगा रहे हैं साइड में। तो हम अभी जस्ट अभी थोड़ा एंट्री करेंगे। ये मेन गेट है जहाँ पर पेरेंट्स भी बच्चों के आ चुके हैं अपने बच्चों को लेकर और जिन बच्चों के एकेडमी से आए हैं उनकी बसें आई हैं बच्चों की और पेरेंट्स पीछे से आए हैं। तो ऐसे ही हमारे साथ है, हम भी बाद में आए हैं और बच्चे हमारे जो लड़की है वो पहले आ चुकी है बस में, बस के द्वारा। तो अभी हम मितांश और रचित और हम एंट्री करवाने के लिए अंदर निकल रहे हैं और एंट्री तो हम करवा चुके हैं, पास ले चुके हैं, लेकिन यहाँ चेक कराना बाकी है। तो अभी हम देखो, हमने दिखा दिया ना और अब हम अंदर निकल रहे हैं तो अंदर देखते हैं कैसा लगता है देखने में। देखो, अब हम अपना सीटों पर बैठ गए हैं ना तो सबसे पहले हमको ना अभी शुरू हुआ है और गणेश जी का हमें प्रोग्राम देखने को मिला है सबसे पहले। तो बहुत सारी भीड़ है। हम, मैं तो ये सोच रही थी कि अभी इतनी भीड़ नहीं होगी क्योंकि धूप भी थी, तब हम घर से निकले थे और इतनी सारी भीड़ है। ये सब बच्चियाँ तैयार होकर डोल रही हैं तैयार उसके लिए। और ये मेरी बेटी का डांस चल रहा है फ़िलहाल। और ये जो ये बीच में है ना जो आप देख रहे हो, ये है मेरी बेटी। तो इसका ये दूसरा competition है, ये फ़र्स्ट एक दफ़ा पहले भी कर चुकी है और अब ये दूसरा इसका competition है ये। और मेरी बेटी को ज़्यादा दिन नहीं हुए हैं अभी डांस में, अब दूसरा साल लगा है मेरी लड़की को। तो इतने में अब देखो, इतने में कैसा है कैसा नहीं है मुझे इसका अंदाज़ नहीं है, आप लोग डिसाइड करोगे इसलिए इसको तो। लेकिन करा है जब भी हमारी लड़की ने तो ग्रुप में ही का, ग्रुप में ही किया है उसने। और ये देखो आ चुकी है, थक गई है, देखो देखो कैसा। और ये इनकी ड्रेस थी, ये पहले वाली ड्रेस से ये काफ़ी कंफर्टेबल नहीं है, पहले वाली अच्छी थी इनकी ड्रेस। और ये छोटी छोटी बच्चियों का डांस है यहाँ पर। यहाँ देखो एक साइज़ का है, यहाँ कहाँ से आई हैं छट छट के, इतनी बेचारी क्यूट सी लग रही है देखने में। और ये जज हैं, इनसे कुछ बातें कर रहे हैं छोटी बच्चियों के लिए। बहुत अच्छा आनंद आ रहा था वहाँ पर देखने में। सामने जब हम देख रहे हैं ना तो बहुत अच्छा लग रहा है। और जो ये आ, उनको यहाँ बुलाया जा रहा है जिनके मम्मी पापा अपने बच्चों को सपोर्ट करते हैं ना, तो उनको यहाँ पर बुलाकर उनको सम्मानित किया जा रहा है यहाँ पर। तो सभी इतना थोड़ा थोड़ा बीच बीच में कर रहे हैं ताकि बच्चों का भी प्रोग्राम चलता रहे और माँ बाप भी जो हैं पेरेंट्स उनको भी सम्मानित होता रहे। और देखो बहुत रात हो चुकी है, रात रात का नौ बज चुका है, नौ। और अभी प्रोग्राम बहुत बाकी है, बहुत सारे पेरेंट्स बैठे हैं, इतने सारे पेरेंट्स हैं, सभी बच्चों, सभी पेरेंट्सों के यहाँ पर बच्चे हैं। तो सभी अपने अपने बच्चों को साथ हैं। तो ये देख सकते हो कितनी भीड़ है यहाँ पर, बहुत सारी भीड़ है। और ये देखो अभी मतलब इतना सारा बच्चा है, आप बहुत सारे बच्चे कर चुके हैं competition और अभी अभी मतलब अभी और भी बाकी हैं। ये बच्चे छोटे हैं ना तो इनको लगाने में बहुत मैडमों को दिक्कत पड़ती है। और ये देखो हमारे बच्चों को भूख भी लगी है तो मैं इनका खाने का सामान कुछ लेके साथ में चलती हूँ और कुछ हम खरीद भी लेते हैं। तो ये देखो घर पे ही है ना सारा सामान खाने के लिए तो मैं जहाँ रास्ते भी चलती हूँ ना तो घर से ही मैं लेकर चलती हूँ ताकि मुझे रास्ते में परेशानी ना हो और मुझे रुकना नहीं पड़े कहीं। और ये मैं रचित को हमारे को बैठने को जगह नहीं मिल रही तो मैंने काफ़ी देर से खड़ा था ये और घूम भी रहा था तो अब मैंने इसको बैठा दिया है और हमारी जो बेटी है ना उसको प्यास लगी है और देखो छोटे छोटे और जो ये लड़की जो इस पर कर रही है ना, ये डांस इंडिया डांस में भी डांस करके आ चुकी है ये लड़की और इसका बहुत अच्छा लगा है डांस करने पे, बहुत अच्छा देखने में लगा है। और ये भी हमारे ही साइड की है और हमारे जस्ट पास में है इसका और इतना ज़्यादा इसका डांस बहुत अच्छा लगा था हम, हमको। और अभी मतलब काफ़ी बच्चों का मितांश भी हमारा डांस कर रहा है, दीदी को देख देख कर बोलता है, दीदी आप भी चलो मेरे साथ डांस करते हैं। तो हमने रचित का भी अपने लड़के का भी लगाया था डांस तो उसने किया नहीं, उसने छः महीने ही करके छोड़ दिया। उसका इंटरेस्ट नहीं था, मन नहीं था उसको ये चीज़ करने में। और लड़की को है तो लड़की अभी इसको इसका कर रही है अभी तक। और इसको जो ड्रेस चुभ रही है वो अपने पापा से बोल रही है कि ये जो ना गर्मी और चुभ रही है और ये इधर मितांश है ना, और बाकी जो लड़कियाँ हैं ना, उनके साथ में उन बच्चियों को भी परेशान कर रहा है। एक तो घर में भी और उनके साथ डांस कर रहा है। ये देखो, ये इनका नंबर आ चुका है तो ये जा जा रही हैं। फिर आएँगी नहीं तब ये इतना घुल मिल गया है इन, इसके, इन, इनके साथ में यहाँ पर मितांश कि उसका तो पैर टिक ही नहीं रह रहा है और कभी कहीं कभी कहीं कभी कहीं पूरे पार्क में डोल रहा है और मैं भी अपनी जगह से उठ कर आ गई हूँ क्योंकि वहाँ पर ना थोड़ी गर्मी सी लग रही थी तो मैं इधर आ गई हूँ। हवा के, हवा इधर थोड़ा ठीक लग रहा है माहौल और रात का ग्यारह बज रहा है इस टाइम और रात का ये पता नहीं अभी इसका लास्ट मोमेंट है यहाँ पर और अभी काफ़ी बच्चे हैं अभी उसके लिए डांस के लिए। तो अभी ये देखो फिर से आ गई हैं दीदी करके तो फिर से लग गया उनके साथ डांस करने के लिए। इसका बहुत मन है इस और ये देखो। इंजॉय कर रहा है और घर पर होता तो कब का सो जाता ये और इस, इनको भी पता है कि कितना अच्छा लगता है। और जैसे इनकी बच्चे इनकी वो है नहीं तैयारी तो ये सब। तो फ्रेंड्स, उम्मीद करती हूँ कि वीडियो आपको पसंद आई होगी और प्लीज़ बेटी का जो भी बच्चियाँ हैं और आप भी सपोर्ट करना हमारी तरह। और फ्रेंड्स, बस वीडियो में अब तक इतना ही। बने रहिए हमारे वीडियो में, मिलते हैं अगले नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय फ्रेंड्स।